दारू शराप पीने वाले होश गवाते हैं और भक्तिरस को चकने वाले मदखोश हो जाते हैं जिसे उसके नाम का सहारा नहीं वो चिंता में तिन रात गलाते हैं और शाम रंग में रंगने वाले मस्ती से जैकार लगाते हैं क्या? राधे, राधे, जै श्यनिदेव, जै श्रीकृष्णा. मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका अगस्त का महिना आगया है. आज आपको बताऊंगे एक से लेकर के 31 अगस्त कैसा जाएगा ये महिना, क्या क्या आपके साथ कुने वाला है, किन चीजों के लिए तैयारी करके रखनी है, और किन चीजों को अवाइट करना है, सारी बाते बताएंगे. So, let's get started. राशी फल प्रारम करने से पहले इस महिने के फेस्टिवल्स देख लेते हैं. नाग पंच मी 9 अगस्त को मनाई जाएगी, भारत का 37 वा स्वतंत्र दिवस 15 अगस्त को होगा, वरा लक्ष्मी वरत 16 अगस्त को मनाई जाएगा, रक्षा बंधन 19 अगस्त को मनाई जाएगी, और जन्माष्ट में हमारे कानू जी का जो जन्म दिन है वो 26 अगस्त को मनाया जाएगा इस महीने कौन सा घ्रह कहां परिवर्तन करेगा इस पर भी एक नजर डाल लेते हैं सूर्य 16 अगस्त से सिंग राशी में प्रवेश करेंगे चंद्रमा 3 अगस्त को अपनी राशी करक राशी से स्टार्ट करेंगे और गोचर करते हुए लास्ट में भी करक राशी में बने रहेंगे मंगल जो है वो ब्रशब राशी से 26 अगस्त को मिथुन राशी में प्रवेश करेंगे बुद्ध जो है वो 22 अगस्त को सिंग राशी से वापस करक राशी में प्रवेश करेंगे क्योंकि ये वक्री हो रहे हैं 5 अगस्त से लेकर के 29 अगस्त तक ब्रहस्पत्य जो है वो व्रशब राशी में बने रहेंगे शुक्र जो है सिंग से 25 अगस को कन्या राशी में प्रवेश कर जाएंगे शनी जो है कुम राशी में वक्री बने रहेंगे और 15 नवेंबर तक वक्री ही रहेंगे राहो मीन राशी में और केतु कन्या राशी में बने रहेंगे यह जो राशी फल है आपकी चंद्र राशी के हिसाब से यानि कि आपकी जर्म कुली में जो आपकी चंद्र राशी है उसके हिसाब से आपके मून साइन के हिसाब से प्रेडिक्शन किये जाते हैं और साथ ही इसक आने वाली समय में, उसके बेसिस पर भी मैं आपको आगाह कर देती हूं, आने वाले समय के बारे में बता देती हूं, कुछ लोग कैरे हैं, गुरुमा हमारे साथ बुरी गटना है तो जल्दी हो जाती है, जो आप बतारे हैं, वो बिल्कुल 100% माच करता है, और अच्छी गट तो हमारी सिध्ध दर्बार में आपका हमेशा ही स्वागत है, तोकन नम्बर के द्वारा, बुधवार को टोकन नमबर लीजिए, नीचे स्क्रीन पे नमबर आरे है, या साइट में जो नमबर आरे है, उसमें बुधवार के दिन आपने कॉल करना है, बाकी दिन फोल दिखाने आ सकते हैं, बाकि मंगलवार और शनीवार को भी दर्बार लगने लगा है, और लाल मंदिर बैस्पटेल नगर बलजीत नगर में लगाया जाता है, लेकिन समय समय पर आयूजित होता है, क्योंकि वहां फंड्स की जरूरत है, फ्री नहीं है वो स्पेस, तो जैसे ही लोग मिल करके उसको और्गनाइस करते हैं, हम वहां पर निशुल्ग दर्बार जरूर लगाते हैं, अगला दर्बार कब लगने वाला है, वो हमारे वाट्साप स्टेटस से आप जान सकते हैं, या फिर आप हमारे यूट्यूब का जो कम्यूनिटी पोस्ट है, वहां से भी या आप इसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, या वीडियो द्वारा भी आपको बताया जाता है, वो बिना टोकन का दर्बार लगाया जाता है, मंगलवार शनीवार, वहां कोई टोकन नहीं लेना, वहां आईए, लेकिन क्यूंकि वहां बहुत सारी लोग आते हैं, दो सो से लेके 500 लोग वहां पहुंच रहा है, तो जिसका भी हमें भगवान प्रेडना देते हैं, जिसको भी हमें लगता है, जादा आवश्यक्ता है, उसको बुलाते हैं, लोट्री के द्वारा, और उनके जनमकुली हम विल्कुल उस समय देखते हैं, वरना फिर आप दुबार जो दरबार लगेगा, उसमें भी आ सकते हैं, बहुत सारी जगाओं पर बातचीट चल रही है, जल्दी है, जो लोग बाहर हैं, उनके लिए उनहीं के शहर आकर के जनमकुली देखेंगे, आप भी और्गनाइज करना चाहते हैं, तो हमारे जो नमबर्स हैं, हेल्प लाइन आप बिल्कुल सही रस्ते पे हैं, जो कुछ भी डिसिजन आपने लिया है, वो करेक्ट है, आगे चलके उससे लाप की प्राप्ती जरूर होगी, आपको उससे साटिस्फाक्शन होगा, और आपने उपर प्राउड होगा, कि आपने इस रस्ते को चूज किया है, तो अगर का डिसिजन आपको डाउट दे रहा था, तो यह कंफरमेशन है, डैवी शक्ति आपको यहीं बताना चाहते हैं, कि आप बिल्कुल भी परिशान मत होगी है, सही रस्ते पे आगे पढ़ रहे हैं, पढ़ते रहे हैं, अगर हम बात करें आपके धन की स्तिती की, तो धन आपक आपको रिसीव होगा, तो आपको फीलिंग आने लगी है, तो अगस्त का महीना थोड़ा सा वीटिंग जरूर हो सकता है, या लास्ट में हो सकता है, आपको कुछ बड़े धन की प्रापती स्टार्ट हो जाए, कहीं ना कहीं आने वाला फ्यूचर जो है, उसके अंदर धन की दिखा रहा है, जिस रस्ते पे आप चल रहे हैं, वो आपको धन जरूर देगा, जॉब की बात करनी तो इसमें कुछ लोग जो है, वो अपनी जॉब को लेके थोड़ी से परसनल होते मुझे दिखाई दे रहे हैं, जॉब में थोड़ा अटाच्मेंट बढ़ता हुआ कहीं ऐसा ना हो कि कल को हमें अपना जॉब चेंज करना पड़ी, तो फिर हमारा जो कमफर्ट है उसका क्या होगा, तो वो एक मुझे दिखाई दे रहा है, तो आप चिंता मत करिया, आपकी जॉब कहीं पर भी नहीं जाएगी और आपकी जॉब अच्छी चलती रहे की, और भी भगवान जी तो आप कमफर्टिबली अपनी जॉब कर सकते हैं और उसको थोड़ा सा परस्टल आपनी कर लिया है पस वहां दिकत है जिसके विसे काम पे कॉंसेंट्रेट नहीं कर आएगे, थोड़ा सा काम पी भी कॉंसेंट्रेट करें तो उन्हों चीज़ों को बैलने तो अच्छा बना रहीगा, बिसनेस के बात करें तो भी जो है तो थोड़े जादा उमीद लगाए बैठे हैं मतब थोड़ा जादा रिस्क ले रहे हैं समी में थोड़ी जादा उमीद लगा रखिये आपने और बिल्कुल जैसे कहते हैं रिस्की मूव आपने ले लिया है ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है, तो आके future में तो उसका वो है, लेकिन अभी थोड़ा सा आपको सम्हालना पड़ेगा, क्योंकि एकदम से नहीं हो रहा है, आप बहुत over ambitious हो रहे हैं, तो एकदम से वो चीज नहीं हो रही है, तो थोड़ा सा भी plan B लेकर चलिए, अपना waiting period ले का, लोग जो हैं वो अलग अलग जगाओं पर आपकी publicity करते दिखाई दे रहे हैं, अगर आप किसी भी प्रकार का marketing संबंदी को एक्षिन आपने लिया है, बहुत थारी लोगों को जोड़ रहे हो, जो marketing करें आपके लिए, तो वो दिख रहा है, अलग अलग लोग जो हैं, या उनकी sales करते दिखाई दे रहे हैं, या इसको अलग लग लग जगी distribution हो रहा है, बहुत लोगों के बीच में आपका product या service जो है, वो others और लोग जो है, उसको popular कर रहे हैं, या उसको mouth publicity दे रहे हैं, या उसको market कर रहे हैं, या उसको market कर रहे हैं, या sales ला रहे हैं, ऐसा क क्या क्या हो रहा है वो खुद ही आपको बताएंगी मेरा नाम मदु है मैं दिल्ली में रहती हूँ पहले मैं राश्रीफल वगरा नहीं मानती थी लेकिन जब से गुरुमा के आपे जोड़ी हो मैं राश्रीफल उनका देखती तो उनका राश्रीफल एकदम सटीक होते है 100% मैं चुआ मेरे साथ गुरुमा ने पहले बोला था कि आपके हाथ में च्छाले उनके बोला था कि भाई भैन में जघड़े वगरा भी उनके तो वह भी हूँ मेरे साथ असी बहुत सारी चीज़े मेरे साथ हुई है जो भी गुरुमा राश्रीफल में बताए उस सब बाते में साथ हुई है और आप भी आहाँ पर आकर अपना को वहां से आपको मिल सकता है धन की बात करें तो इस समय धन जो है वो आपका जो सेविंग्स है वो ऐसा ही बना रहे का उसको तोड़ने की जाधा जरवत नहीं पड़ेगी लेकिन अभी थोड़ा से जैसे मैंने बताया बेटिंग पिरिएड है तो थोड़ा मानेजमेंट आप को एक दूसरे की तरह मिरर करते हुए देखेंगे आप एक दूसरे की तरह सोचते हुए देखेंगे दोनों के एक साथ होंगे एक ही तरीके के होंगे हो सकता आपके घर में भी चीज हो रही है उनके घर में भी चीज हो रही है तो मतब कहीं ना कहीं दोनों की लाइफ जो है अगस्त के महिने में ढूटते हुए दिखाई दे रहे हैं और कई सारे लोग आपको अप्रोच भी कर रहे हैं आपसे मुलाकार पी और याप किसी आपको इसके लिए यूज़ कर सकते हैं जब बहुत सारे लोग आपकी तरफ अट्राक्ट हो रहे हैं तो जो सिंगल्स हैं उनके लिए मन्त बहुत ही इंपोर्टन हो सकता है कि आपको काफी सारे लोग आसपास जो है वो मेलचा है तो फैमिली लाइफ की बात करें तो फैमिली से थोड़े कटे कटे और दूर रहते में बतानी क्यों आप दिखाई दे रहे हैं कोई आपने किसी को कुछ कह दिया है जिसकी वजह से अपको फोड़ा सा किल्ट हो रहा है या आपने किसी तरीके से उनको कुछ बोल दिया है आपके situation आप ठीक से उन्हें एक्स्प्लीन नहीं कर पाएं अपनी फैमिली में जिसकी वरिसे आप ठोड़ा कट रहे हैं बच रहे हैं उनसके पात नहीं करना चाहरें तो फैमिली से कहीं आप कटते हुए दूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं अपनी विल से वो तो आपके आपके लिए खड़े हैं वो तो आपसे प्यार करते हैं लेकिन समझ नहीं पा रहें तो थोड़ी मिसंडरस्टाइणिक सामिली लाइफ में हो सकती है एल्थ की बात करें तो अपनी मदर या अपनी ग्राइंड मदर की हेल्थ का आपको ठोड़ा क्याल रखना होगा वहां थ पेपर पर डिसकस करते हुए या किसी एक्जामिनेशन पर डिसकस करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं तो वहां से भी कुछ जैसे कोई चीज आपको नहीं याद आ रही है या कुछ पता नहीं है तो वह कोई इंफोमेशन आपको फेलो स्टूडेंट के द्वारा इस सम स्पेसिफिक ऐसा है कि उनके हार्ट में जो है वह पीन उठ सकता है तो अगर थोड़ा सा भी को प्रॉब्लम है आप डॉक्टर को जरूर दिखाई अब आपको बताते हैं इस महीनी का महा उपाई इस महीनी आपने एक विशेश उपाई करना है क्योंकि जन्माश्च में आ यह उपाई जो है हर आशि का जहत्त कर सकता है कोई भी व्यक्ति कर सकता है और आपको अवश्चिह शान्ती नहीं बत बहुत हो गीैं एक थे भी अशुप धर गलने में खुशिया नहीं है या बच्चों का सुख आपको प्राप नहीं हो रहा है या बच्चे आपकी पढ़ लिख नहीं रहे हैं या किसी प्रकार से घर में सुख शांती नहीं बत पा रहे हैं तो इस उपाय को अवशी ही प्रयोग करें इस जन्माष्ट में आपने जो ही आप म समान उसको देजिए, कपड़े दे सकते हैं, आप उसको दूद का बॉटल दे सकते हैं, कुछ खेलने के खिलोने दे सकते हैं, जो उसके डेली योस में ऐसा कोई समान उसको जरूर देजिए, जो करीब हो जिसको आवशकता हो, अपने गर परिवार का मत देना, आप लोग क्या करते हैं, अपने गर में अपने बच्चा हुआ है, अपने उसको दे दिया, तो पाई किया चाता है, जिसको आप जानते नहीं है, जिसके से आपको कोई अपेक्षा नहीं है, कि आपके लिए वापस कुछ करेगा, उसे दान कहते हैं, तो वहां किसी गरीव बच्चे के कुछ भी अच्छा कीजिए और चांदी वगयरा भी दान कर सकते हैं इससे आपके घर में सुख शांती की प्राप्ति अवश्य होगी बच्ची अगर कहना नहीं मान रहे हैं संतान का सुख नहीं है तो वो सुख आपको प्राप्त होना शुरू हो जाएगा भगवान श्री कृ जए श्रीकृष्णा